अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप ठीक ठाक होंगे। लास्ट वीडियो में मैंने इस फैब्रिक के ऊपर की कटिंग आपको बताई थी। इसका मैंने प्लाजो पैंट कटिंग की थी, खुले पौंचों वाली जो शरारा होता है वो कटिंग किया था। और मैंने आपको बताया था कि इसकी कटिंग देखने में तो मुश्किल नज़र आती है, लेकिन ईजी है, बहुत ईजी है। कटिंग मैंने आपके साथ शेयर किया, वो चैनल पर मौजूद है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। आज मैं इसकी स्टिचिंग आपके साथ शेयर करूँगी और इसके बॉटम पर मैंने नीचे cancan patti का इस्तेमाल करना है। cancanpatti ये इस तरह से मार्केट में आती है और ये थोड़ी सख्त सी होती है। इसके साथ फ्रॉक्स वगैरह में फॉल बनाने के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। तो इसका इस्तेमाल भी मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी। आप चाहें तो इस तरह के शरारे के नीचे तार वाली पीको करवा सकते हैं, लेकिन मैं इसका यूज़ करूंगी। तो चलें, इसकी सबसे पहले फिनिशिंग ये मैंने करके रखी है, लेकिन एक मैं आपके सामने करूँगी एक एज। तो ये देखें, इस तरह से मैंने इसके किनारे कट करके और उसको थोड़ा सा पाइपिंग कर दिया उसके ऊपर, ताकि ये सिक्योर हो जाए। ये एक तो चुभेगा नहीं और दूसरा इसके जो एजेस हैं वो फ़ौरन निकलना शुरू हो जाते हैं। तो इसको इसको पहले करते हैं और उसके बाद हम स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। तो ये देखें, ये है हमारी cancanpatti, आप देख सकते हैं ये इस तरह का टेक्सचर है इसका। और ये देखें इसके ये जो है ना एजेस, ये जब आप इसको लगाएंगे तो सबसे पहले आप इसकी फिनिशिंग करेंगे।
तो इसके लिए एक डेढ़ इंच की पट्टी काफ़ी होती है, वो लेकर हम इसको इस तरह से रखेंगे। तो नीचे रख के और इस तरह से फोल्ड करेंगे, दोबारा फोल्ड करके इसके ऊपर जैसे पाइपिंग हम फोल्ड करते हैं उस तरह से, लेकिन ये एक ही सिलाई में कर देंगे हम इसको। तो ये इसके ऊपर मैं स्टिच कर लूँगी ये इस तरह से, और डबल स्टिच करके इसको कट कर दें एक्स्ट्रा फैब्रिक को। तो ये अब कंप्लीट हो गया है।
अब हमने इसकी फिनिशिंग कर ली। अब इसको मैं नीचे बॉटम पर इसके अटैच करूँगी। तो कैसे अटैच करूँगी ये देख सकते हैं आप, ये इसका सीधा साइड है। जिस भी फैब्रिक पर आपने लगाना हो, फ्रॉक पर लगाना तो आप इसके आप इसको गोलाई में भी लगा सकते हैं। ये देखें, इसकी बनावट ऐसी होती है कि ये आड़ी तिरछी हर जगह पर लग जाता है और इस तरह से खिंच के ठीक हो जाता है, फिट आ जाता है, इसमें कोई झोल नहीं आता। और इसमें मैं कैसे लगाऊंगी, मैंने यहाँ से मैं इसको रख के लगाऊंगी और ये बिल्कुल एज के साथ लगाएंगे और सीधी साइड में लगाएंगे। आप देख सकते हैं ये ट्राउज़र की सीधी साइड है और इसके ऊपर रख के मैं इसको ऐसे करके स्टिच करूँगी।
ट्राउज़र की सीधी साइड पे मैं इसे स्टिच कर रही हूँ। हाफ इंच का मार्जिन मैं सिर्फ रखूँगी, सीधा स्टिच कर लेंगे और ये इसके स्टिच कंप्लीट हो गया है। अब मैं इसको दूसरी तरफ पलट दूंगी, यानी ये उल्टी साइड सीधी साइड पे हमने लगाया था, अब मैं इसको पीछे की तरफ उल्टा दूंगी। तो ये देखें उल्टी साइड पे मैंने कर दिया इसको, cancanpatti पीछे साइड पे चली गई है। और यहाँ पर हम, अगर आपका प्लेन कपड़ा है तो आप उसको प्रेस कर दें, मेरा चुनट वाला है तो मैं प्रेस नहीं कर रही। और अब मैं इस पर यहाँ से स्टिच कर दूँगी सिंपल। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इसकी सीधी साइड कंप्लीट हो रही है और देखें इसमें झोल बिल्कुल नहीं आ रहा, गोलाई में भी इसमें झोल नहीं आता। सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने ये कंप्लीट कर लिया है और कितनी सफाई से ये लगा है और कितना अच्छा लग रहा है। तो अब मैं बाकी का ट्राउज़र स्टिच करती हूँ। पहले मैं क्रोच एरिया ज्वाइन करूँगी।
अब दोनों ट्राउज़र के सीधी साइड आपस में रख के और मैं इसका क्रोच एरिया सिलाई कर दूँगी।
मैंने ये दोनों स्टिच कर लिए हैं दोनों साइड्स, और इस पर मैंने ये पट्टी का इस्तेमाल किया है। ये क्यों किया है? ये इसलिए किया है कि क्योंकि ये बच्चों का है और बच्चों को ये फैब्रिक बहुत चुभते हैं, तो इसके ऊपर मैंने ये इस्तेमाल किया। जैसा मैंने मैंने cancan patti पर यूज़ किया था उसी तरह मैंने इस पर भी इस्तेमाल किया। अगर आप चाहते हैं कि ये तरीका मैं आपके साथ शेयर करूं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। अब हम चलते हैं इसके बॉटम पे। मैं थोड़ी सी लेस का इस्तेमाल करूँगी ड्रेस के हिसाब से, और उसके बाद फिर हम इसकी बेल्ट लगाएंगे।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें।
तो हमने लेस भी लगा ली है इस पर, और अब हम इसकी फिटिंग की सिलाई लगाएंगे।
एक साइड से, एक पाइंचे की साइड से स्टार्ट करके दरमियान तक जाकर हम इस सिलाई को स्टॉप करेंगे और फिर दूसरी तरफ से पाइंचों को मिला के और दूसरी सिलाई भी हम कंप्लीट करेंगे। एक दफ़ा आप ये दोनों सिलाइयाँ अलग अलग लगा लें और फिर दोबारा से एक पूरी कंप्लीट सिलाई लगा लें।
फिटिंग की सिलाई भी लगा ली और उस पर भी मैंने ये फिनिशिंग कर दी है। इसकी वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है कि इसको किस तरह से हम सिक्योर करते हैं और फिनिशिंग करते हैं। हम ओवरलॉक भी करा सकते थे लेकिन क्यों नहीं करवाया। ओवरलॉक से भी ये इसमें से धागे ऐसे निकलते हैं जो चुभते हैं। इसकी वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है, आप विजिट कर सकते हैं। अच्छा, अब हम इसके बाद नीचे से हमारा रेडी हो गया, अब हम इसका ऊपर से बेल्ट लगाएंगे। पट्टी मैंने एटीन इंच की ली थी, ये पूरी बेल्ट ही है। नाप करके थोड़ा सा इसमें एक दो चुनट आएगी, तो सबसे पहले हम इसको रेडी कर लेते हैं।
पहले हम इसमें इलास्टिक लगाएंगे। इलास्टिक का वही तरीका है जो मैं अपनी वीडियोस में बता चुकी हूँ। सबसे पहले हम मार्क करेंगे निशान कितना हमने लेना है, ट्वेंटी इंचेस, और इसके बाद इलास्टिक को एक साइड पे रखकर इस तरह से थोड़ा सा ऊपर से छोड़ के और इसको यहाँ पर स्टिच कर लेंगे और इसके बाद दोबारा से ऐसे फोल्ड करके इसको स्टिच करेंगे और फिर सिलाई हम इस जगह पे लगाएंगे जहाँ पे हमारा इलास्टिक नहीं होना चाहिए। सिलाई में हमारा इलास्टिक नहीं आना चाहिए। सिलाई लगा के अब हम इसको सीधा, बिल्कुल सीधा स्टिच कर लेंगे पूरा इसमें इलास्टिक। और अब यह कंप्लीट हो गया। अब इसको हम खींच के जहाँ तक हमने अपना मार्क किया था अपने नाप के मुताबिक, तो यहाँ पर स्टिच कर लेंगे और इसको कट कर देंगे। इसको अब खींच के और इसके चुनट एक जैसी करके और अब इसको हम बंद करेंगे यहाँ से, यहाँ से सीधा स्टिच करेंगे। तो इस तरह से अब इसको खोल कर इस सिलाई को और अब दोनों तरफ हम इसको टॉप स्टिच करेंगे यहाँ से इस तरह, और इसको पक्का कर देंगे टांके को। और अब इसको इसको धागे कट कर देंगे। अब ये हमारी बेल्ट रेडी हो गई है और इसके चारों तरफ इसको डबल करके हम इसके चार मार्क कर लेंगे, यानी कि चार निशान इस पे लगा देंगे। और इसी तरह से हम अपने ट्राउज़र पे भी चारों तरफ, दरमियान में तो हमारा मार्क होता है, बाकी दो साइड्स पे मैं इस तरह से चौक लगा दूँगी। और अब बेल्ट को सीधा करके हम इसके अंदर रखेंगे। देखें ट्राउज़र हमारा उल्टा है, बेल्ट हम सीधी करेंगे और इसके अंदर रख के और साइडों से सिलाई लगानी स्टार्ट करेंगे। अब इसमें हमारी हल्की हल्की चुन्नट आएगी। तो ये देखें साइड के दोनों मार्क्स मैं साथ रख रही हूँ और इसको मैं यहाँ से स्टिच कर रही हूँ हल्की हल्की चुन्नट देते हुए। चार मार्क्स हैं तो चारों मार्क्स को हम जिस वक्त हम आपस में बराबर रखेंगे तो हमारी खुद ही हमें चुन्नट का पता चलता जाएगा। तो हम इसको हल्का हल्का चुन्नट दे के और लगा देंगे।
इस तरह से मैं इसको कंप्लीट कर रही हूँ। वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस तरह से मैं सारी कंप्लीट कर दूँगी और ये हमारी बेल्ट रेडी तैयार हो गई है। अब मैं इस पर इस तरह से खोल के और टॉप स्टिच भी कर सकते हैं और मैं इस पर पीछे पट्टी लगाऊँगी। तो ये है इस प्लाज़ो की फाइनल लुक और इसमें आप फाल देख सकते हैं, ये देखने में बहुत अच्छा लग रहा है।
तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।